अग्याइज वेलकम दिसिजिए समीर कोली सर देद अनधर लेक्चर ऑफ टॉपिक काल्ड इंटीग्रेशन इंटीग्रेशन की 7.4 से पहले की डेरिवेशन्स 7.4 से पहले के सारे एक्जाम्पल्स हम कर चुके हैं अभी जो 7.4 है न पच्छे इसके अंदर 25 कोशन है जो की बहुत जादा बोरिंग है बोरिंग के साथ साथ यह एक्जाम में जरूर आएंगे एक्जामिनेशन के इसाब से बड़े इंपॉर्टन है तो एक रिक्वेस्ट होगी बात मान लेना डोंट स्किप कोई भी कोशन को मिस मत करना मेरी रिक्वेस्ट है आपसे अगर कुशन स्क करोगे न वहीं कोशन आ जाएगा हर कोशन के अपनी वैल्ली होती है यह लेक्चर छोटा रखेंगे मैंने इसमें वह देखा कि यार जो कोशन मुझे असान लगते हैं पहले वह वह वाले कर लेता हूं जैसे कि पहले वाला कोशन क्या कह रहा है वो कह रहा है इंटीग्रेट सा देखने की जूरत है 3X स्कुरे होल अपन प्लस वन डी एक्स सर आपने X की पावर 6 नहीं लिखा एक्स की पावर 6 को लिख दूगा X क्यूब का होल स्कुरे है x cube का क्या बिटा whole square क्योंकि मुझे पता है कि if we put x cube is equals to t differentiating both sides with respect to x यहां आ जाएगा 3x square बराबर dt by dx 3x square dx बराबर आ जाएगा dt t अब आ रहा है इसी लिए जा रहा है यह बात याद रख लेना तो यहां पर लिख दूँगा dt whole upon beta t square plus 1 यहां पर मेरा formula लगता है integration में dx upon x square plus a square जो बराबर होता है 1 upon a tan inverse x upon a if I am not wrong तो one upon a मैं एक बाद चेक कर लूँ क्योंकि formulas मुझे भी उतने कम याद हैं जितने तुम्हें कम याद है one upon a तो a क्या है मेरे बच्चों अगर ध्यान से देख रहे हो तो इसको लिख देंगे t square plus one square one upon one tan inverse t upon one plus c that is one तो one ही देता है tan inverse t की जगा में लिख दूँगा x cube plus c this is the final answer सीदा सीदा से लड्डू कोशन है आदे जगा में हो गया हमारे यह कोशन number one था एकदम इसी की छोट easy भेन है मैंने question number one करा है बट आप लोग को करा रहा हूं तो pattern से चलना पड़ेगा अब आता है question number two question number two कहता है d x upon under root में one plus four x square बहुत चीज़े सीखनी है आपने ध्यान दे के चलना जगा d x upon one plus four x square तो बच्चा कहेगा sir इसमें क्या करोगे d x upon under root में क्या इन दोनों में से कुछ common आ रहा है तो एक आम बच्चा जो होगा जो normal maths पढ़ता होगा जिसको ध्यान चल रहा होगा तो बुलेगा sir one common और one वो सही बोल रहा है one common आ रहा है बट हमें one common नहीं लाना हमें four common लेना है क्या तुम इसमें सिर्फ four common ले सकते हो 12 के बच्चे हो ले सकते हो तुम इसे लेक दो कि one by four plus x square क्या मैं यह समझा पा रहा हूं या नहीं फोर को जो one by four से करेंगे तो one आ जाएगा और four को x square से करेंगे तो four आ जाएगा अभी जो four है इसका one by two बाहर आ जाएगा और अंदर बचेगा dx upon under root में one by four को अब मैं थोड़ी तेजी से चलूँगा one by two का square plus x का square धंग से चलना है तो हाथ के आतना formula लिखते हो चलो integration of under root में a square plus x square integration of under root में यहाँ पर formula लगेगा dx upon under root में x square plus a square का formula होता है log mod में x plus under root में x square plus a square plus c अध्यान से ख्लास अगर देख रही है तो one by two log mod में x x तो x ही रहेगा plus under root में x square plus a square a square मतलब one by two का whole square x square plus a square बोला है language सही लिखना और पीछे से match करवाना जरूरी है one by two का whole square plus c c1 की जगार लिख देना c1 यहाँ पर आप छोड़ कर आ सकते हो आप छोड़ सकते हो but one by two log x plus under root में बच्चा बोलेगा sir x square plus one by four plus c1 one by two log में x plus under root में sir 4 x square plus one whole upon two plus c1 अब हम पीछे वाले के पीछे पढ़ गया है कि पीछे से match कराना है one by two log under root में हमने LCM ले लिए two two x plus under root में four x square plus one plus c1 one by two log two x plus under root में four x square plus one minus half log two log a upon log b का formula लग रहा है plus c1 इन दोनों को मिला कर भी मैं constant लिख दूँगा one by two log two x plus under root में four x square plus one plus c एक पर seven point four का answer check भी करूँगा seven point four क्या बोलती है seven point four says seven point four का exact पीछे से जो answer मिल रहा है वो answer मिलाया हूँ answer ये भी ठीक था और answer यहाँ पर भी ठीक था but confidence था बाता है जब हमारा answer पीछे से मैच करता है तो वो मैंने आपका answer पीछे से मैच करवा दिया है कुछ बच्चे कहेंगे ज़र्बिकार में आपने four common लिया जल्दी हो जाता अगर बिना four common लिये आप सही वो rule use कर सकते हो तो आप वो apply कर लिजेगा मैंने question number one और two कराया आपको question number one और two कराने के बार मैं आता हूँ question number three में वो बोलता है dx upon under root में two minus x का whole square plus one square तो sir यह तो dx upon under root में two minus x का whole square plus one square में तो सीधा सीधा formula लग रहा है dx upon x square plus a square under root के इना है ज्यान से देखना इसमें कहां फस्ता है अगर बंदा एक भी चीज गलत कर जाए तो direct formula लगा तो sir log mod में x plus under root में x square plus a square plus c तो log mod में x की जगा जगा 2 minus x plus under root में 2 minus x का whole square plus one plus c यह कहीं मुझसे एक बहुत बड़ी गलती हुई है वो गलती पकड़ आप मेरी और मैं आपका पीछे से answer मैच कराता हूँ जो गलती हुई है वो ढूंडनी बहुत ज्यादा जरूरी है तो वहाँ एक्जाम में ममी को बोलोगे कि पूरे number आएंगे मेरा बिल्कुल सही हुआ था सीधा formula लगा था और marks नहीं मिलेगे तो ज़रा ध्यान से देख लो 7.4 का 3rd देखो बहुत बड़ी गलती हुई है यहाँ पर यह जो तो माइनस एक्स है यह लीनियर है तो यह differentiate होकर इसका माइनस एक्स डिवाइड होता ही माइनस साथ है यह स्टेप ध्यान से देख लेना तो यह जो माइनस है यह दर आजेगा माइनस लॉग मॉड में 2 माइनस एक्स प्लस अंडरूड में यहाँ पर a माइनस b का whole square लगा दो 4 प्लस x square माइनस 4x प्लस 1 प्लस c तो माइनस log 2 माइनस x प्लस अंडरूड में 5 माइनस 4x प्लस x square जिस language में वो धे रहा है हम आपको उस language में देंगे plus c यह minus 1 इदर power में आ जाएगा log 2 minus x plus under root में x square minus 4 x plus 5 की power minus 1 plus c c लिखो c1 लिखो एक ही बात है क्योंकि power minus 1 है log 1 upon 2 minus x plus under root में x square minus 4x plus 5 plus this is the answer जो पीछे से मैच कर रहा है पीछे से मैच कराने वाला answer मैंने आपको करा दिया है मैंने 7.4 के 7.4 का question number one two और three आपके साथ discuss करा है hopefully आप आगे के questions try करो धीरे-धीरे बेंड करके 7.4 पूरी खतम कर देंगे फिलाल के लिए और समी सरे जाय मतादी आज जाय मतादी